हलो एवरिवन माई सैल्फिस सेयद मुस्तफाली कैसे हैं आप सब उमीद करता हूं आप सब लोग अच्छे योग में स्वागत है आप सब का हमारे और आपके अपने चैनल सिर्की क्राफ्ट में मेरी पहली वीडियो को इतना प्यार और सपोर्ड देने के लिए आप सब लोगों का भहुत भहुत धन्यवाद आईए दोस्तों सीखते हैं इसी तरह का दूसरा इस्लामिक पोर्टेट बनाना जैसा के आप सब जानते हैं इस पोर्टेट को बनाने के लिए जिन जिन चीजों की आवेशक्ता होती है वो यहां मौजूद है इस सामान के बारे में बिस्तार से जानने के लिए मेरी पिछली वीडियो ज़रूर देखें आपका ज्यादा समय ना लेते हुए चलते हैं वीडियो के तरह आईए शुरू करते हैं इस्लामिक पोर्टेट की ड्राइंग करना अब यह हमारी हो गई ड्राइंग तयार अब हमें आविशक्ता है एक ट्रेस पेपर की और एक कार्वन पेपर की अब हम ट्रेस पेपर को इस पर लगाते हैं और ड्राइंग कर लेते हैं अब यह हमारी ड्राइंग ट्रेस हो चुकी है अब हमें आविशक्ता है एक कार्शीट और एक कार्वन पेपर की अब हम इस कार्वन की साहिता से इस ड्राइंग को इस कार्शीट पर उतार लेते हैं अब यह हमारी कार्शीट पर ड्राइंग तैयार हो चुकी है अब हम कैची की साहिता से इसको कटिंग करते हैं अब यह कटिंग हो चुकी है अब हम इस कटिंग पर इस केमिकल को लगा कर दस मिनट को सूखने के लिए रख देते हैं अब हम इस सिर्की को लेकर दो भागों में बाड़ देते हैं अब हम इस सिर्की पर यह केमिकल लगा कर दस मिनट को सूखने के लिए रख देते हैं अब यह दोनों चीजे सूख चुकी हैं हमारी अब हम इन पर सिर्की चुपकाते हैं अब यह पार्ट सिर्की चुपका कर तयार हो चुके हैं अब हम इस बोट पर इस केमिकल की साइथा से इस डिजाइन को चुपका देते हैं ह्सुपका है झाल अब ये पोटेट तयार हो चुका है इसी तरह की नई नई वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को प्रेस करना ना भूलें अगली वीडियो में हम आपको बैलवेट बस्तर द्वारा नए नए गिफ्ट बनाना शिकाएंगे इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए धन्यवाद